हेलो दोस्तों, परफेक्ट एकेडमी में फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कि आप जो डेस्कटॉप पर देख रहे हैं वही मैं लाइव केस दिखाने वाला हूँ, जिसका नाम है DeepSpar Stabilizer magic, यानी कि कि DeepSpar USB stabilizer किस काम के लिए आता है। ऐसे तो काफ़ी इसका यूज़ है, काफ़ी जगह पर ये अपना मैजिक दिखाता है, तो उसका ही आज एक मैजिक मैं दिखाने वाला हूँ कि इससे क्या डिफरेंस होता है, बिना स्टेबलाइज़र क्या होता था और स्टेबलाइज़र में लगाने के बाद क्या होता है। तो मेरे पास एक दोस्तों एक memory card है जिसका फ़ोटोज़ मैंने ओरिजिनल फ़ोटोज़ ही यहाँ पर डाला हुआ है, जो चार जी बी का यानी कि फोर जी बी का मेरा memory card है, जो मैं डायरेक्ट कंप्यूटर में लगाता हूँ तो वो कहीं भी शो नहीं होता है, और वही कार्ड मैं DeepSpar Stabilizer में लगाता हूँ तो वो पूरा का पूरा डेटा मेरे को दे देता है। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको आज अभी उसका लाइव केस दिखाने जा रहा हूँ, तो आप पूरा का पूरा वीडियो को देखिए। जी दोस्तों, सबसे पहले मैं memory card को मेरे कंप्यूटर में डायरेक्टली लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या हो रहा है। दोस्तों, मैंने memory card को कंप्यूटर में लगाया है, जिसका आवाज़ भी साउंड भी आपने सुना होगा। अब मैं जाता हूँ My Computer में। पहले तो ये चिपकना शुरू कर देता है, उसके बाद क्या होता है कि हम देखते हैं कि वो न, अब मैं My Computer में गया, देखो बार बार छोड़ देता है, रख देता है। तो उसके बाद मैं मैनेज में गया, मैनेज में जाके Disk Management में गया, उसमें मैं डिस्क ड्राइव्स, यहाँ भी कहीं भी हमारा memory card नहीं दिखता, तो मैं एक बार स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस में जाके स्कैन करता हूँ, क्या वो दिखता है? बिल्कुल नहीं दोस्तों। देखो यहाँ पर भी वो memory card हमारा फोर जी बी का कहीं भी दिख नहीं रहा है। इसके बाद हमने आगे के वीडियोस में भी देखे, उसके मुताबिक Disk Management में हम जाएंगे चेक करने के लिए, क्या वहाँ पर हमारा फोर जी बी का memory card दिखाता है या नहीं दिखाता है। तो हम आहिस्ता आहिस्ता करके नीचे स्क्रॉल बार को नीचे ले जा रहे हैं। पहले हमारा एक अनलॉकेड ड्राइव है वो दिखा रहा है, बाद में हमारा ऑपरेटिंग हार्ड डिस्क दिखा रहा है, उसके बाद आगे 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 जाते जाते और एक दूसरा लोकेशन अनलॉकेड दिखा रहा है, उसके नीचे हमारा अस्सी जी बी जी बी का दिखा रहा है, उसके बाद हमारा one T two T B का जो हार्ड डिस्क है वो दिखा रहा है। यानी कि कहीं भी My Computer में Disk manage में, डिस्क drive में कहीं भी ये memory card शो नहीं हो रहा है। तो हम क्या सोचते हैं कि इस memory card की चिप ख़राब है, ठीक है। तो हम फिजिकल में इसे जाने देते हैं लैब में, वहाँ फॉर वहाँ उसके फ्लैश drive से डेटा निकालने के हम पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये हम रेगुलर देते ही है। जैसे कस्टमर उसके मुताबिक मिनिमम पंद्रह से लेकर बीस हज़ार रुपये हम फ्लैश डेटा निकालने के लिए ले, लेते हैं। उसकी जगह हमारा ये पावरफुल ड्राइव्स क्या इस्तेमाल होता है वो देखने के लिए, इसीलिए हमने हमारी लैब में सभी प्रकार के अलग अलग कंपनी के टूल्स अवेलेबल रखे हैं, ताकि हमारे स्टूडेंट को सभी तरह के अच्छे अच्छे टॉपिक पर उसे उसका फ़ायदा हासिल हो और उसका आइडिया उसे दिया जा सके। तो देखो दोस्तों, फिर से मैं एक बार स्क्रॉल बार को आहिस्ता आहिस्ता ले जा रहा हूँ ऊपर, कहीं भी हमारा फोर जी बी का, का memory card दिखाई दे नहीं रहा है, ना ही My Computer में, ना ही drive डिस्क ड्राइव्स में और ना ही Disk Management में। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं ये memory card को यहाँ से डिस्कनेक्ट करता हूँ। तो अब मैं ये memory card को डिस्कनेक्ट कर दिया, ठीक है, निकाल लिया वहाँ से। अब मैं memory card को DeepSpar Stabilizer में लगा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अब मेरा ये memory card लगा वो DeepSpar Stabilizer में लगा, जैसे कि वो पहले भी कनेक्शन छोड़ देता था, इसमें भी छोड़ देता है। अब देखते हैं क्या होता है। मैं गया USB stabilizer में, वहाँ जाके मैंने पावर ऑफ किया और पावर ऑन करना है, जो इसकी सिस्टम के मुताबिक हमें करना है। अब मैं पावर ऑन करता हूँ, जैसे ही पावर ऑन करता हूँ वो चालू होता है, बंद होता है, चालू होता है, बार बंद होता है। अब देखते हैं क्या वो दिखाता है, डेटा देता है। तो अब मैं अपडेट करता हूँ अपना लाइसेंस, बाद में मैं पा, पावर ऑन करता हूँ। प्रोसेस हो रहा है, स्टेटस नॉट रिस्पॉन्डिंग दिखा रहा है। उसके बाद स्टेटस दिखा दिया आई I D L I, तो अब ये डेटा देगा। अब मैं जाता हूँ अपनी Disk Management में। ठीक है दोस्तों, तो शायद वहाँ पर दिखे या ना दिखे, पर R-Studio में ये ज़रूर दिखेगा। पहले मैं हम Disk Management में देख लेते हैं क्या वहाँ पर ये drive दिखा। बिल्कुल दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो हमारा फोर जी बी कार्ड जो डायरेक्ट कंप्यूटर में नहीं दिख रहा था वो अपना स्टेबिलाईजर में लगाते ही Disk Management में वो drive दिखा। और आगे के वीडियोस में जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर Disk Management में कोई भी drive नहीं दिखता तो ना तो वो R-Studio करता है या फिर ना ही दुनिया का कोई भी software डेटा को निकाल सकता है।
ठीक है, तो अनलॉकेड ड्राइव्स के लिए या कोई भी drive के लिए software आपको इस्तेमाल करना है तो ड्राइव्स को यहाँ पर दिखना ज़रूरी है। और हमारा drive अब यहाँ पर फोर जी बी का memory card दिख चुका है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम डायरेक्टली जाएंगे R-Studio में। R-Studio में मैं जाता हूँ, क्या वहाँ पर drive प्रॉपरली दिखाता है या नहीं दिखाता है, चलो देखते हैं। तो यहाँ पर आता हूँ, जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं क्लियरली कि R-Studio में अपना memory card clearly three point seven seven two G B का क्लियर दिखा रहा है। अब मैं उस पर डबल क्लिक करता हूँ और उसका पूरा डेटा मैं निकालने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा डेटा यहाँ पर आप देख चुके हो। तो इसको आप सिर्फ राइट क्लिक करके रिकवर कर, करने का ही सी की ही अब सिर्फ देरी है। तो जैसे कि आपको सबको पता है कि सिलेक्ट करके सिर्फ रिकवरी करने का मेरा काम बाकी रहा है। तो ये था दोस्तों अपना DeepSpar stabilizer magic. तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियोस DeepSpar stabilizer का? और भी दोस्तों हमारी data recovery training perfect हर एक टूल्स पर data recovery का ट्रेनिंग देती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो हमारी data recovery training training centre का फुली कोर्स सिलेक्ट करके जल्द ही हमारी data recovery के ज्वाइन कर सकते हो। Thank you. फिर से एक बार perfect academy data recovery training Rajkot. Thank you very much.